नमस्कार, देख रहे हैं jhakas bharat और मैं हूं रविकांत। अभी बीजेपी से सांसद Vivek Thakur जी हैं हमारे साथ, उन सह चुनाव प्रभारी बने हैं उत्तर प्रदेश के प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान जी बने हैं और उनके साथ सात सह प्रभारी बने हैं, उसमें एक Vivek Thakur जी भी हैं और अभी पटना आए हैं। उसी के नियमित उत्तर प्रदेश के नियमित कुछ सवाल हैं चुनाव से जुड़ा हुआ। क्या-क्या चुनौतियां रहने वाली है उत्तर प्रदेश के चुनाव में विवेक जी?
देखिए, चुनौती तो कोई भी चुनाव चुनौती होती है और भारतीय जनता पार्टी किसी भी चुनाव को हल्के में नहीं लेती है और अपने यथासंभव ताकत लगा के कार्यकर्ताओं के बल पे चुनाव जीतने के लिए हम लड़ते हैं। तो जब इस संकल्प के साथ आप चुनाव के मैदान में जाते हैं तो स्वाभाविक है जो भी चुनौती खड़ी होती है सहर्ष स्वीकार रहता है।
संगठन ने आपको काफ़ी महत्वपूर्ण और अहम जिम्मेदारी दी है, इसको लेकर कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं सत्ताईस साल का कार्यकर्ता हूँ और नीचे महानगर स्तर से कार्यकर्ता के नाते पार्टी में काम किया हूँ। यु-, युवा मोर्चा में बहुत लंबे अरसे तक काम करने का मौका मिला है। हमारे जो प्रभारी हैं माननीय मंत्री भारत सरकार के धर्मेंद्र प्रधान जी, जब वो हमारे युवा इकाई के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे तो उनके सहयोग में उनकी टीम का सदस्य रहा हूँ। तो एक अच्छा समन्वय के साथ हम सब काम कर पाएंगे।
अ, आपके पिताजी देश के बड़े नेता रहे, उसके बाद से जिस प्रकार से आपने बताया 27 साल का दौर रहा, धीरे-धीरे करके आज यहाँ तक पहुँचे हैं, तो इसको कैसे देखते हैं? यह एक पार्टी में जब तक बिना काम किए हुए तो दायित्व यहाँ नहीं मिलता है। जैसा
देखिए, पार्टी में भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है कि जिसका ध्येय जो है सिर्फ चुनाव ही नहीं जीतना है और सत्ता ही नहीं, एक राष्ट्र के परिप्रेक्ष्य में एक विस्तृत सोच है जिसको लेके भारतीय जनता पार्टी समाज के बीच में जाती है और यह सोच कार्यकर्ता के मन में विकसित होना अनिवार्य है। और जब ये विकसित होगा तो कोई भी कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्य को छोटा नहीं समझता है।
उत्तर, उत्तर प्रदेश में लगभग 403, अ, विधानसभा सीट हैं और इतने प्रभारी और सह प्रभारी आप लोग बनाए गए हैं। उसके बाद Yogi Adityanath जी को क्या लगता है इस बार का चुनाव पिछले बार की तरह ही एकदम बीजेपी वहाँ पर, अ, ज़बरदस्त प्रदर्शन करेगी या फिर असमंजस वाली स्थिति?
नहीं नहीं, कोई असमंजस की स्थिति नहीं है। एक बात आपको समझना होगा कि बिहार, उत्तर प्रदेश, यहाँ की राजनीतिक परंपरा जो है, जिस तरह के बातों को लेकर राजनीतिक दल चुनाव में जाते थे, और आज की जो जन आकांक्षा है युवाओं की और जो उम्मीद है आम आदमी की, उसके परिप्रेक्ष्य में, उसके मद्देनज़र में भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में और उत्तर प्रदेश में योगी जी के कुशल नेतृत्व में नीतियों का निर्धारण हुआ है और वो प्रामाणिक रूप से देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश के आधुनिक इतिहास को के पन्ने को आप पलटिएगा तो भयमुक्त उत्तर प्रदेश यही पाँच साल का हुआ है आम नागरिक के लिए। नहीं तो आ, समाज में जैसे पहले बिहार में भी होता था कि ऐसे व्यक्तित्वों का राजनीतिक दल सृजन करते थे जो कि किसी भी दृष्टिकोण से समाज के किसी मापदंड में एक आ, आ, मतलब उदाहरण के रूप में आप नहीं देख सकते थे। मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, यही लोग तो महत्वपूर्ण लोग होते थे राजनीतिक दलों के। बिहार में मोहम्मद शहाबुद्दीन जैसे थे, इस तरह का।
मतलब योगी आदित्य
पाँच साल जो बीता है भारतीय जनता पार्टी का योगी जी के कुशल नेतृत्व में, अब ये कोई नहीं सोचता है कि रात में हम नोएडा क्रॉस करते हुए बाई रोड हम कहीं जा सकते हैं कि नहीं आ सकते। एकदम निफिक्र होके लोग घूमते हैं। एक परिवर्तित माहौल में एक आम आदमी जी रहा है और महिलाएँ सुरक्षित हैं, बच्चे सुरक्षित हैं। अपहरण उद्योग उद्योग जिस तरह से प्रबलता से चलता था ये सब समाप्त है। पुलिस का भय चोर डकैत और जितने भी इस तरह के तत्व थे उनमें है, ना कि उनका वर्चस्व जो है पदाधिकारियों के ऊपर रहा है। तो समाज में एक संतुलन की स्थापना हुई है और इसी के चलते और विकास तो अब प्रमाणिक रूप से दिख रहा है। आप दुनिया का सबसे पुराना जिसको लिविंग सिविलाइजेशन कहते हैं वो काशी है, और काशी का परिवर्तन जो है आज के दिन में विश्व का उदाहरण है। तो ये कैसे हुआ? और पहला कुछ साल भारत के प्रधानमंत्री जब सांसद बने काशी से 2014 के बाद, तो हमारी शासन नहीं थी, सपा का शासन था और बहुत समस्या आ रही थी विकास में। उत्तर प्रदेश में जब बीजेपी की सरकार बनी है तो आप देखिए काशी का नया स्वरूप जाके देख कर आइए।
अभी अभी सपा, बसपा, कांग्रेस और अरविंद केजरीवाल ऐसे एक टीम बनाकर कुछ अभी बैठक चल रहा है, तो क्या इससे Yogi Adityanath और बीजेपी को कुछ चुनौतियाँ मिलेगी या नुकसान होगा?
देखिए चुनाव है, चुनाव में ये मान के चलना चाहिए कि जितने राजनीतिक दल हैं सब कुछ ना कुछ रणनीति बनाएंगे।
पिछले लोकसभा के पहले परेड ग्राउंड में कलकत्ता में शायद ही कोई राजनीतिक दल का नेता बचा होगा जो कि ममता जी के साथ चुनाव वहाँ उस परेड ग्राउंड में नहीं गया था। परिणाम क्या हुआ? चौदह से ज़्यादा बड़े बहुमत के साथ 2019 में जनता ने भी भाजपा को आ, मोदी जी के नेतृत्व को स्वीकारा। तो ये चलता रहेगा।
बिहार और U.P में जातीय फैक्टर बहुत बड़ा रहता है, तो जातीय समीकरण वहाँ पर क्या पूरे जोड़ घटाव लगाएंगे?
हम तो एक ध्येय के साथ चल रहे हैं और आप देखे होंगे कि 2014 से अभी तक जो परिणाम है और जो भारत में विस्तार है भारतीय जनता पार्टी, वो उसी सिद्धांत पे है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
योगी जी का हार्ड कोर पसंद आ रहा है?
यह जो नारा है ये सभी जातीय बैरियर को, सामाजिक बैरियर को, समुदाय के बैरियर को इसको तोड़ता है। गैस अगर देश भर में इतने लोगों को मिला, गरीबों को, तो किसी से किसी का परिचय पूछ के नहीं दिया गया। जो उसके लिए लाभार्थी के कैटेगरी में आता है, चाहे किसी कौम का हो, किसी समुदाय का हो, किसी वर्ग का हो, सभी लाभार्थी हैं और सभी एक समान हैं।
आखिरी सवाल, Yogi Adityanath जी एक हार्ड कोर नेता माने जाते हैं, तो इसका कुछ वहाँ पर जैसे हिंदू मुस्लिम की भी बातें होती है, जाति और वहाँ धर्म की भी आ, कुछ ऐसा फैक्टर से?
देखिए, बात करने वाले हमारे राजनीतिक दल का सोच ही इस तरह का एक देश में एक एक क्लास जिसको कहते हैं, एक क्लास है जो कि इसी सोच के साथ जिया है और अभी भी चेष्टा रहती है कि उसी भावनाओं को लेकर आगे बढ़े, लेकिन देश नकार दे रहा है, आज का युवा नकार दे रहा है, तो फ्रस्ट्रेशन का वहाँ पे विकास होता है उनके मन में। आज अफगानिस्तान में जो स्थिति बनी है, आप कहाँ देख रहे हैं कि चर्चा हो रही है? एक करोड़ से ज़्यादा वैक्सीनेशन हो रहा है और एक बार नहीं, इधर निरंतर पिछले पंद्रह दिनों में, दस एक दिन में दस करोड़ से ऊपर देश में वैक्सीनेशन में कोई आप चर्चा देख रहे हैं? इतना छोटा सा अखबार में न्यूज़ बन रहा है। घाटा घ, मतलब वैक्सीन है नहीं, आ, लोग लेना नहीं चाह रहे हैं, ये सब का न्यूज़ इतना बड़ा छपता था। तो एक वर्ग है जो इसी तरह के राजनीतिक सोच के साथ चाहता है कि देश में कंफ्यूजन पैदा हो, लेकिन आज का नौजवान और आज का जो सोच है इसको नकारते हुए आगे बढ़ता है। सामने में उसको मोदी जी दिखते हैं, भारतीय जनता पार्टी दिखता है।
उत्तर प्रदेश चुनाव में Vivek Thakur जी कब से जुट जाने वाले हैं?
ये तो संगठन तय करता है कि जिस दिन वहाँ पर जाना है। अभी तो आज घोषणा हुई है, बैठक होगी, फिर उसके बाद सब लोग जाएंगे अपने अपने निर्धारित इलाके क्षेत्रों में।
बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं हम भी देते हैं Vivek Thakur जी को। आज सह संगठन संगठन प्रभारी बनाए गए हैं चुनाव के दृष्टिकोण से, और तमाम राजनीतिक खबरें हम सुनाते रहेंगे और तमाम मुद्दों के साथ आते रहेंगे। अभी के लिए इतना ही कहेंगे। jhakas bharat से मैं रविकांत, धन्यवाद।